Hello everyone, GS question paper में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग भारत के प्राचीन इतिहास के बारे में कुछ प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे बोलना चाहूँगी कि अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो please like, share and subscribe my channel and आपके कोई भी सुझाव हो वो मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर आप बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से गलत कथन का चयन करें। पहला, सबसे प्राचीन बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक है। दूसरा, सुत्त पिटक में बुद्ध के धार्मिक विचारों और वचनों का संग्रह है। तीसरा, इस बौद्ध धर्म का इनसाइक्लोपीडिया भी कहा जाता है। चौथा, विनय पिटक में बौद्ध धर्म के नियमों का उल्लेख है। और पांचवा, अभिधम्म पिटक में बौद्ध धर्म के दार्शनिक सिद्धांतों का विवेचन किया गया है। आपको इसमें से गलत कथन का चयन करना है। आपके ऑप्शन हैं दो और तीन, बी तीन और पाँच, सी दो तीन और पाँच, या डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। चलिए एक बार फिर से प्रश्नों को देखते हैं। इसमें बोला गया है कि सबसे प्राचीन बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक है, जो कि बिल्कुल सही हमारा आंसर है। दूसरा है, सुत्त पिटक में बुद्ध के धार्मिक विचारों और वचनों का संग्रह है, ये भी आपका बिल्कुल सही है। और इसे बौद्ध धर्म का इंसाइक्लोपीडिया भी कहा जाता है। साथ ही विनय पिटक में बौद्ध संघ के नियमों का उल्लेख है और अभिधम्म पिटक में बौद्ध के दार्शनिक सिद्धांत का विवेचन है। यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा कि अभिधम्म पिटक में दार्शनिक सिद्धांत, विनय पिटक में बौद्ध संघ के नियम और सुत्त पिटक में धार्मिक विचारों और वचनों का संग्रह है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा कि उपर्युक्त में से कोई नहीं। यहाँ हम लोग उसका डिटेल देख लेते हैं। प्राचीन बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक कहे जाते हैं, जिनमें तीन हैं, सुत्त, विनय और अभिधम्म पिटक। सुत्त पिटक में विचारों और वचनों का, विनय पिटक में बौद्ध संघ के नियमों का तथा अभिधम्म पिटक में इनके दार्शनिक सिद्धांतों का वर्णन है। और ये भी है कि इन त्रिपिटक ग्रंथों की रचना बुद्ध जी के निर्वाण प्राप्त करने के बाद ही हुई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उपवेद नहीं है? ये आपके यूपी ट्रिपल एस सी में आ चुका है क्वेश्चन। ऑप्शन को ध्यान से देखिएगा। फर्स्ट ऑप्शन है आयुर्वेद, सेकंड ऑप्शन है धनुर्वेद, थर्ड ऑप्शन है योगवेद और फोर्थ ऑप्शन है स्थापत्य वेद या शिल्पवेद। आपको इसमें से बताना है कि कौन सा उपवेद नहीं है। इसका सही आंसर हम लोग देखते हैं। इसका सही आंसर होगा योगवेद। यहाँ पर हम देखते हैं आयुर्वेद, धनुर्वेद, स्थापत्य या शिल्पवेद, ये तीनों हमारे ऋग्वेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद और सामवेद से हैं, जिसमें आयुर्वेद जो है ऋग्वेद से, धनुर्वेद है आपका यजुर्वेद से और स्थापत्य या शिल्पवेद अथर्ववेद से लिया गया है, जबकि योगवेद जैसा कोई उपवेद नहीं है। आइए इसका हम लोग डिटेल देखते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि वेदों से निकली हुई शाखा रूपी जो ज्ञान है उसे उपवेद कहते हैं। यह चार हैं: आयुर्वेद, धनुर्वेद, गंधर्ववेद, स्थापत्य या शिल्पवेद। जिसमें हम देखते हैं धनुर्वेद, जिसमें विश्वामित्र ने यजुर्वेद से निकाला है। आप इसे इस ट्रिक से भी याद कर लीजिएगा कि धनुर्वेद, यजुर्वेद, धनुर और यजुर दो शब्द लगभग सेम जैसे लग रहे हैं। दूसरा ऑप्शन है गंधर्ववेद, जिसे भरत मुनि ने सामवेद से निकाला था। इसे हम इस तरीके से याद रखेंगे कि गंधर्व, जैसा हम लोग जानते हैं, सुनते हैं कि गंधर्व जो कि जिन्हें गायन और नृत्य इन सब का विशेष लगाव था, सामवेद से निकला है और सामवेद भी गद्य और पद्य दोनों शैलियों में लिखा गया है। इससे हम लोग रिलेट करके सामवेद, गंधर्ववेद। आगे देखते हैं, फोर्थ ऑप्शन है हमारा आयुर्वेद। आयुर्वेद ऋग्वेद से निकला है। आयुर मतलब जिसकी आयु ज़्यादा बड़ी हो, ऋग्वेद जो कि सबसे प्राचीन हम लोग का वेद है, तो ये आयु में सबसे बड़ा है, तो इसलिए ऋग्वेद से आयुर्वेद निकला है। फिर लास्ट हम लोग देखते हैं अथर्ववेद। अथर्ववेद स्थापत्य वेद। अथर्ववेद स्था, अथ और स्था दोनों स्टार्टिंग के दो शब्द स्था और अथ, इससे रिलेट करके हम लोग इस ट्रिक से इसको याद कर सकते हैं। धनुर यजुर्वेद से, गंधर्व सामवेद से, आयुर्वेद जो कि सबसे आयु जिसकी सबसे पुरानी हो ऋग्वेद, और स्थापत्य अथर्व, स्था और अथर्व, इस तरीके से हम मतलब हमने जैसे याद किया आपको बता रहे हैं, आप अपने तरीके से भी बना करके इस तरीके से रिलेट करके इन सबको आसानी से याद रख सकते हैं। आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बौद्ध धर्म की प्रथम संगीति कहाँ हुई थी? जैसा कि हमको पता है चार बौद्ध संगीतियाँ हुई थी और यहाँ पे आंसर भी आपका क्रम वाइज ही दिया गया है। जैसे प्रथम बौद्ध संग, संगीति कहाँ हुई थी, इसका आंसर होगा राजगृह। द्वितीय कहाँ हुई थी? वैशाली। तृतीय कहाँ हुई थी? पाटलिपुत्र। और चौथी कश्मीर के कुंडलवन में। आगे हम लोग देखते हैं, इसमें बताया है इसका डिटेल कि प्रथम बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व राजगृह नामक स्थान पर अजातशत्रु की शासनकाल में हुई थी। यहाँ पर ये गलत दिया गया, राज, राजगृह होगा। इसके बाद इस बौद्ध संगीत की अध्यक्षता महाकश्यप ने की थी। इस संगीत में बुद्ध के उपदेशों को दो पिटकों, विनय तथा सुत्त पिटक में संकलित किया गया। आपको बताना है, अगर आप वीडियो देख रहे हो तो कमेंट्स बॉक्स में प्लीज़ बताएँ कि तीसरा जो है अभिधम्म पिटक वो आ, किस संगीत में जोड़ा गया था। यहाँ पर हम देखते हैं दूसरा है वैशाली। अच्छा, इसमें एक और तरीके से प्रश्न बनते हैं कि अध्यक्षता किसने की थी। सूची मिलान वाले प्रश्न आए भी हुए हैं आपके एग्जाम में कि राजगृह की बौद्ध संगीत की अध्यक्षता महाकश्यप ने की थी, तो वैशाली की किसने की, पाटलिपुत्र की किसने की और कुंडलवन में हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की। आगे हम यहाँ पे डिटेल में देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पे कुछ घटनाएँ दी गई हैं और उसके चिन्ह या प्रतीक, ये सारे क्वेश्चन मोस्टली क्वेश्चन बौद्ध धर्म से रिलेट करके हैं। तो आपको इसमें बताना है कि बुद्ध के जन्म का चिन्ह या प्रतीक क्या है, फिर मृत्यु का चिन्ह या प्रतीक क्या है, गृह त्याग और ज्ञान प्राप्ति का चिन्ह या प्रतीक क्या है। आपके ऑप्शन यहाँ पे नीचे दिए गए हैं। चलिए पहले हम लोग मिलान करते हैं। यहाँ जन्म का जो चिन्ह या प्रतीक है वो है कमल व सांड। मृत्यु का स्तूप, गृह त्याग का घोड़ा और ज्ञान प्राप्ति का पीपल या बोधि वृक्ष।
अभी तो मुझे याद नहीं पड़ रहा है, बट एक एग्ज़ाम में यूपी ट्रिपल एस सी से ही रिलेटेड एग्ज़ाम था, उसमें ये पूछा था सिर्फ साँड़, साँड़ चिन्ह किस चीज़ का प्रतीक है? भगवान बुद्ध के जन्म का, मृत्यु का, गृह त्याग या ज्ञान प्राप्ति का। ऐसे भी आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं जहाँ पे आपको चिन्ह या प्रतीक बताया जाएगा और उससे रिलेटेड घटना ऑप्शन में दी गई रहेगी और आपको बताना रहेगा। तो इसलिए इसे ध्यान दीजिएगा, कमल व साण यहाँ पे इकट्ठे लिखा है, लेकिन कभी-कभी या तो कमल या फिर साण अकेले भी पूछ सकता है। आगे हम ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट का बी, सेकंड का डी, थर्ड का ए और फोर्थ का बी। इस तरीके से हम अगर जो देखें तो यहाँ पर हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो है वो सही होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे इसका डिटेल भी दिया गया है। जन्म का प्रतीक चिन्ह है कमल व साण, गृह त्याग का प्रतीक चिन्ह है घोड़ा, ज्ञान का प्रतीक चिन्ह है बोधि वृक्ष या पीपल, और निर्वाण का प्रतीक चिन्ह है पद चिन्ह, और जबकि मृत्यु का प्रतीक चिन्ह स्तूप को माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन पूछा है आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे। ये आपका R O R O question में भी आ चुका है। आर ओ आर ओ और यूपी, UPSSC से रिलेटेड किसी एग्ज़ाम में भी आया हुआ है। आगे इसका आंसर चलिए देखते हैं। ऑप्शन है आपके पूरन कश्यप, दूसरा है मुखल गोशाल, तीसरा है मोगलीपुत्र तिस्स और चौथा है साबक मीर। कहीं कहीं ये सबा कमीर भी लिखा हुआ है या सब कमीर, आ, मतलब अलग-अलग तरीके से लिखे हुए हैं। यहाँ पे ऑप्शन है आपका साबक मीर। इसका सही आंसर होगा मुखली गोशाल। ये आजीवक संप्रदाय बौद्ध और जैन धर्म के आने से पहले से ही विद्यमान था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन ये ऋग्वैदिक काल से, वैदिक काल से संबंधित है, जिसमें पूछा है निम्नलिखित में से कौन से देवी देवता ऋग्वैदिक काल से संबंधित थे। पहला ऑप्शन है पुरंदर, दूसरा है सावित्री, तीसरा है उषा और चौथा है वरुण। ऑप्शन यहाँ नीचे आपके दिए गए हैं एक और तीन, एक दो व चार, एक तीन व चार या उपर्युक्त में से सभी। तो यहाँ पे जैसा कि हम लोग देखते हैं पुरंदर का भी वर्णन ऋग्वेद में है और सावित्री का भी, उषा और वरुण, ये चारों के चारों देव ऋग्वैदिक काल से ही संबंधित हैं, इसलिए इसका आंसर होगा उपर्युक्त सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। पूछा है बुद्ध चरित की रचना किसने की थी? इसका ऑप्शन होगा अश्वघोष। बुद्ध चरित की रचना अश्वघोष ने की थी, जो कि कुषाण के राजा कनिष्क के दरबारी कवि थे। यहाँ पर आपका डिटेल दिया है, अश्वघोष कुषाण राजा कनिष्क के दरबारी कवि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पूछा है दूसरी बौद्ध संगीत के अध्यक्ष थे, ये भी आपका एग्जाम में आ चुका है। तो ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि संगीत के अध्यक्ष कौन थे, जैसा कि आपको पहले भी बता चुके हैं। यहाँ पे पूछा है दूसरी बौद्ध संगीत के, तो ऑप्शन आपके दिए गए हैं महाकश्यप, वसुमित्र व अश्वघोष, साबाकामी और चौथा है मोग्गलिपुत्त तिस्स। यहाँ पर हम देखते हैं महाकश्यप ने पहली बौद्ध संगीत की अध्यक्षता की थी, जबकि साबाकामी ये दूसरी बौद्ध संगीत की अध्यक्षता की थी। तीसरी की मोग्गलिपुत्त तिस्स और चौथी जो कुश कनिष्क के शासनकाल में हुई थी उसकी अध्यक्षता वसुमित्र ने की थी और अश्वघोष उसके सहायक थे। आइए आगे हम लोग डिटेल देखते हैं। यहाँ पर बताया गया है डिटेल में आ, सारे सभा, समय, स्थान, अध्यक्ष और शासनकाल। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं अगर नोट्स बना रहे हों तो। फर्स्ट है आपका पहली संगीत चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी राजगृह स्थान पर और इसकी अध्यक्षता महाकश्यप ने की थी और शासनकाल ये अजातशत्रु का था। दूसरी संगीति तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व, ठीक सौ साल बाद, और इस ये स्थान था वैशाली और साबा कमीर इसके अध्यक्ष थे और ये कालाशोक के शासनकाल में दूसरी संगीति हुई थी। तीसरी संगीति हम देखते हैं ये अशोक के शासनकाल में हुई थी और 255 ईसा पूर्व, और ये स्थान था पाटलिपुत्र और इसके अध्यक्ष थे मोग्गलिपुत्त तिस्स। चौथे पर देखते हैं हम कि चौथी बौद्ध संगीति जो थी वो कनिष्क के शासनकाल में हुई थी प्रथम शताब्दी में और स्थान था कुंडलवन जो कि जम्मू कश्मीर में है और अध्यक्ष थे वसुमित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, वसुमित्र और अश्वघोष दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर पूछा है कि संगीत के बाद बौद्ध धर्म दो भागों हीनयान एवं महायान में विभाजित हो गया था।
इसका आंसर हम देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है प्रथम बौद्ध संगीत, सेकंड है द्वितीय बौद्ध संगीत, थर्ड है तृतीय बौद्ध संगीत और फोर्थ है चतुर्थ बौद्ध संगीत। इसमें आपका सही आंसर होगा चतुर्थ बौद्ध संगीत। चतुर्थ बौद्ध संगीत में ये बौद्ध धर्म दो भागों, हीनयान और महायान में विभाजित हो गया था। नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिद्धार्थ या गौतम बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? ऑप्शन आपका है फर्स्ट महानामा, सेकंड अस्सगी, थर्ड है अलार कलाम और फोर्थ ऑप्शन है आपका रुद्रक रामपुत्र। यहाँ पर हम देखते हैं इसका सही आंसर होगा अलार कलाम। गौतम बुद्ध के प्रथम गुरु अलार कलाम थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए? ये भी आपके एग्ज़ाम के आ, से बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। अगर आप यूपी पीसीएस या ऐसे यूपीएससी से रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, इसको तो और टफ बना करके, लेकिन आपको थोड़े इजी वे में बताया गया है कि इन्होंने सबसे ज़्यादा उपदेश कहाँ पर दिए थे। ऑप्शन श्रावस्ती, वैशाली, कौशाम्बी, सारनाथ। सही आंसर होगा इसका श्रावस्ती। यहाँ पर दिया है गौतम बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिए हैं। लास्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि उत्तर भारत में मंदिरों की निर्माण कला की शैली क्या है? फर्स्ट है नागर शैली, सेकंड है द्रविड़ शैली, थर्ड है वेसर शैली और फोर्थ है पंचायतन शैली। यहाँ पर इस क्वेश्चन में हम लोग चार तरह की शैलियों को देखते हैं, जिसमें से दो फेमस हैं, नागर शैली और द्रविड़ शैली। जब बात उत्तर भारत की आती है तो हम देखते हैं कि नागर शैली की नागर शैली में मंदिरों की रचना ये उत्तर भारत की विशेषता रही है, जबकि दक्षिण भारत में मंदिरों की निर्माण शैली द्रविड़ शैली रही है।
और दक्षिण में कुछ एक जगह पे वेसर शैली, उन शैली को बोला गया जहाँ पे ये नागर शैली और द्रविड़ शैली दोनों का समन्वय हमको देखने को मिलता है। और पंचायतन शैली जिसमें मंदिर जो होता था वो छोटे-छोटे मंदिरों से घिरा हुआ होता था। ऑप्शन हम यहाँ डिटेल में देखते हैं कि उत्तर भारत के मंदिरों में के निर्माण की शैली जो है वो नागर शैली है और दक्षिण भारत में जितने मंदिर बने हैं उनकी कला द्रविड़ शैली कहलाती है, जबकि दक्षिणापथ के ही कुछ मंदिरों का निर्माण नागर और द्रविड़ दोनों शैलियों का प्रभाव पड़ा है, अतः यह वेसर शैली कहलाती हैं। और पंचायतन शैली में हम देखते हैं कि जब मुख्य मंदिर चार सहायक मंदिरों से घिरा होता है तो उसे पंचायतन शैली कहते हैं। आज के क्वेश्चन यहीं समाप्त होते हैं। आज के क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होते हैं। मैंने प्रयास किया है कि छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल पहुँचे। अगर आपको मेरा प्रयास ज़रा सा भी अच्छा लगता हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.